Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुमार कर्ण आप लोग का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता है IBPS CLERK के जो मेंस हैं वो कंडक्ट करवा लिए गए हैं और कल यानी कि 25 जनवरी को इसके मेंस कंडक्ट करवा लिए गए हैं। अब आज हम लोग बात करेंगे कि इसकी एक्सपेक्टेड कटअप क्या रह सकती है, CATEGORY WISE क्या रहेगी और STATEWISE सारे के सारे स्टेट के कटअप हम लोग इसमें देखेंगे। और मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा जिसमें हम लोग सेक्शनल कटअप के बारे में डिस्कस करेंगे कि सेक्शनल वाइज हर एक सब्जेक्ट की क्या कटअप जा सकती है और उसमें CATEGORY WISE भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। इसमें बताना चाहूँगा कि जो मैंने कटअप लिया है वो एक जो हर एक स्टेट का मैं बताना चाहूँगा कि जो हाईएस्ट जो मैं नंबर मैंने बताया है, जो मैं एक ड्यूरेशन में अभी मैं दिखाना चाहूँगा, तो उसमें क्या है, उसके बीच में ही कटअप देखने को आपको मिलेगी और उसी के 4-5 नंबर कम आपको ओबीसी को देखने को मिलेगी, 5 से 7 नंबर का अंतर रहता है और जनरल से, और उसके बाद फिर 9 नंबर के 9 से 10 नंबर का ईडब्ल्यूएस में आपको अंतर देखने को मिलेगा। तो उसके अकॉर्डिंग ही मैंने काफ़ी एनालाइज करने के बाद मैंने वैकेंसीज हर एक साल की का कंपेयर किया है, लेवल ऑफ एग्ज़ाम को कंपेयर किया है, पेपर का लेवल कैसा था, और इस साल जनरल अवेयरनेस काफ़ी डीपली पूछा गया as compare to previous year. सब चीज़ों को ध्यान में रखकर और काफ़ी एनालाइज करने के बाद ही मैं वीडियो लाता हूँ। जो भी मेरे व्यूअर्स हैं वो मुझको जानते हैं और मैं काफ़ी एनालाइज करने के बाद ही आप लोगों के लिए वीडियो लेके आया हूँ। तो चलिए हम लोग STATEWISE क्या कटअप रहेगी इस पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले Arunachal pradesh की बात करूं तो Arunachal pradesh का जो कटअप है इस बार जनरल का वो 30 से 37 के बीच लाई करेगा। मैं बताना चाहूँगा इसमें आप सब कुछ हर एक कैटेगरी के बारे में समझिए। अगर जनरल का 37 के आसपास कटअप जाता है तो उससे 5 से 7 नंबर कम ओबीसी का कटअप आपको देखने को मिलेगा, यानी कि जनरल Arunachal pradesh में 37 के आसपास देखने को मिलेगी और ओबीसी का जो कटअप है वो कहीं ना कहीं 33, 32 के लगभग में आपको देखने को मिलेगा और ईडब्ल्यूएस 30 के आसपास आपको देखने को मिलेगा और एससी एसटी इससे भी कम आप लोग इसके जो कटअप है इससे भी कम जाने के चांसेस हैं। तो ये एक जनरलाइज कटअप है जिसमें जनरल जो मैक्सिमम नंबर है अगर 35 जाता है इसके बीच में, ये 30 और 37 के बीच में रहने की चांसेस हैं। अप्रॉक्स मैं बताते हर एक स्टेट का बताऊंगा कि जनरल का लगभग कितना जा सकता है, तो ये 37 के आसपास यहाँ देखने को मिलेगा। अब नेक्स्ट आंध्र प्रदेश की अगर बात करूँ तो यहाँ पे 42 से 46 के बीच में कटअप रह सकती है और अगर 46 के आसपास जनरल की रहेगी तो ओबीसी का जो कटअप है यहाँ पे आंध्र प्रदेश में ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिलता ओबीसी और जनरल में, तो यहाँ पे 43 के आसपास आपको ओबीसी के देखने को मिलेगा और 42 या 41 के आसपास आपको ईडब्ल्यूएस के देखने को मिलेंगे और एससी एसटी इससे भी नीचे आपके कटअप थर्टी सेवन के आसपास आप मान सकते हो। तो ये कटअप जो है आंध्र प्रदेश का फोर्टी टू से फोर्टी सिक्स के बीच में, ये जनरल के लिए मैं बताना चाहूँगा, ये फोर्टी टू से फोर्टी सिक्स के बीच में आपको लाई करेगा। नेक्स्ट मैं बताना चाहूँगा Assam के बारे में, तो Assam का जो कटअप है इस बार 36 से 42 के बीच में रहने के काफ़ी चांसेस हैं। अप्रॉक्स 40 के आपको Assam की जो है कटअप देखने को मिलेगी IBPS CLERK MAINS की। और मैं फिर से बताना चाहूँगा, अगर 42 के आसपास जनरल की कटअप जाती है तो ओबीसी समझ लें कि आपका जो कटअप है उससे तीन चार मार्क्स नीचे रहेगा। और मैं बताना चाहूँगा ये जो मार्क्स है IBPS CLERK में ये 200 नंबर पे बेस्ड है। 200 का जो एग्ज़ाम होता है उसको आ, कम करके 100 में चेंज कर दिया जाता है और 100 में इसका जो कटअप है वो प्रिडिक्ट किया जाता है। वो 100 के अकॉर्डिंग कटअप इसमें निर्धारित की जाती है। अगर 42 है तो आप 200 में आप देखोगे तो 84 मार्क्स आएँगे, तो है 84 मार्क्स लगभग। तो ये 100 में कन्वर्ट कर दिया जाता है। तो इसलिए कटअप जो है 36 से 42 के बीच में जनरल की देखने को मिलेगी। Bihar की अगर मैं बात करूं तो यहाँ वैकेंसीज भी पिछले बार की अपेक्षा काफ़ी बढ़ी हैं। तो यहाँ का जो कटअप है ये 40 से 46 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेज हैं। और अगर 46 जनरल का जाता है तो लगभग 42 या 41 के आसपास ओबीसी और 40 के आसपास ईडब्ल्यूएस देखने को मिलेगा और उससे भी नीचे एससी और एसटी। तो ये जनरलाइज कटअप है, 40 से 46 के बीच में Bihar का आपको देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट अगर चंडीगढ़ की बात करूं तो चंडीगढ़ का जो कटअप है ये 43 से 50 के आसपास देखने को मिलेगा। और इसमें मैंने काफ़ी ये ये 100 आउट ऑफ 100 है तो ये 43 से 50 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी वही है, अगर जनरल 50 जाती है तो उससे नीचे पाँच नंबर आप लगभग घटा लो, 46 के आसपास आपको ओबीसी और 43 के आसपास ईडब्ल्यूएस देखने को मिलेगा और 38 के आसपास एससी और फिर एसटी के देखने को इसी तरह आपका देखने को मिलेगा। तो ये जनरलाइज कट ऑफ है, ये 43 से 50 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस हैं। नेक्स्ट अगर Chhatisgarh की बात करूं तो यहाँ का कटअप जो है ये 42 से 48 के बीच में रहने के काफ़ी चांसेस है। मैंने काफ़ी एनालाइज करके आप लोग को बता रहा हूँ। तो यहाँ का जो कटअप है Chhatisgarh का 42 से 48 के बीच में जनरल के जाने के चांसेस हैं। नेक्स्ट Delhi की बात करूँ तो यहाँ पे जनरल का जो कटअप है वो 43 से 51 के बीच में रहेगा और चूंकि वैकेंसीज काफ़ी बढ़ी हैं और भी बढ़ने के काफ़ी चांसेस हैं, तो इसका जो कटअप है ये 43 से 51 के बीच में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट गोवा की बात करूँ तो यहाँ का जो कटअप है जनरल का 32 से 39 के बीच में आपको देखने को मिल सकता है और उसी के चार पाँच मार्क्स कम ओबीसी और फिर ईडब्ल्यूएस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ मेरे अकॉर्डिंग यहाँ 39 के आसपास देखने को गोवा में मिल सकता है। मैक्सिमम जो कटअप है इसी बीच में आपको देखने को मिलेंगे। गुजरात की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कटअप जो है 36 से 43 के बीच में लाई करेगा और इस बीच में आपको जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के काफ़ी चांसेस हैं कि इस बीच में आपके कटअप देखने को मिले। और गुजरात का <clears throat> मैक्सिमम चार्ज है कि चांस है कि 43 के आसपास आपको कटअप देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट हरियाणा की बात करूँ तो यहाँ का कटअप जो है 41 से 49 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस हैं, 49 के आसपास आपको देखने को मिलेगा। हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ कटअप 37 से 46 के बीच आपको देखने को मिल सकता है। 45 के आसपास हिमाचल में भी आपको जनरल की कटअप देखने को मिलेगी। जम्मू कश्मीर की बात करूँ तो यहाँ का कटअप जो है वो 35 से 45 के बीच रहने के काफ़ी चांसेस हैं। नेक्स्ट jharkhand की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ कटअप 37 से 44 के बीच में देखने को मिलेगा। मेरे अकॉर्डिंग 44 के आसपास जनरल की कटअप जाने के काफ़ी हाई चांसेस हैं। नेक्स्ट कर्नाटक की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ कटअप 38 से 43 के बीच लाई करेगा और मेरे अकॉर्डिंग 42 के आसपास कर्नाटक की जो जनरल की कटअप है वो इस बार देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट केरल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का कटअप जो है 45 से 49 के बीच में देखने को मिलेगा। मेरे अकॉर्डिंग 47 के आसपास केरल की काफ़ी हाई चांसेस है कि यहाँ जनरल का कटअप 47 के आसपास देखने को मिले। नेक्स्ट लक्षद्वीप की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का जो कटअप है वो 32 से 36 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस है। मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का जो कटअप है ये 40 से 46 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस है। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ 43, 44 के आसपास जनरल की जो कटअप है वो देखने के को आपको मिल सकती है। काफ़ी हाई चांसेस हैं कि 43 के आसपास आपको देखने को मिले। महाराष्ट्र की बात करूँ तो यहाँ पे as compare to previous year इस साल काफ़ी वैकेंसीज हैं, तो 39 से 46 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस हैं। मेरे अकॉर्डिंग महाराष्ट्र में 42 के आसपास आपको देखने को जनरल की कटअप देखने को मिलेगी। नेक्स्ट manipur की अगर मैं बात करूँ तो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में एक स्टेट्स में एक खासियत है, यहाँ का जो कटअप है ज़्यादा वेरी नहीं करता पिछले साल की अपेक्षा, तो यहाँ पे जो है ना इसी के आसपास देखने को मिलती है। तो यहाँ का कटअप जो है manipur के लिए 37 से 40 के बीच में आपको देखने को मिलेगी। मैं बताना चाहूँगा पिछले साल क्या हुआ था, manipur में ओबीसी के कटअप ज़्यादा चली गई थी एज कंपेयर टू जनरल, तो यहाँ पे 37 से 40 के बीच में आपको देखने को मिलेगी manipur में। Meghalaya में कटअप 36 से 40 के बीच में ही लाई करेगा और मेरे अकॉर्डिंग 36 के आसपास यहाँ जनरल की कटअप आपको देखने को मिलेगी। मिजोरम की बात करूं तो 30 से 34 के बीच में काफ़ी हाई चांसेस हैं कि यहाँ पे आपको कटअप देखने को मिले। और नेक्स्ट नागालैंड की बात करूं तो यहाँ का कटअप जो है 30 से 34 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट ओडिशा की अगर मैं बात करूं तो यहाँ कटअप जो है 42 से 46 के बीच में काफ़ी हाई चांसेस है जाने के। मेरे अकॉर्डिंग ओडिशा में जो है 44 या 45 के आसपास आपको हाई चांसेस है कि जनरल की कटअप जाए, ठीक है। नेक्स्ट punjab की अगर मैं बात करूं तो कटअप 46 से 50 के बीच में आपको देखने को मिलेगी और काफ़ी हाई चांसेस है यहाँ पे 48 के आसपास punjab में जनरल की कटअप जाए और फिर उसके 5 6 7 नंबर, किसी किसी स्टेट में 9 9 10 10 नंबर का अंतर होता है ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, जनरल, जनरल और ओबीसी और जनरल और ईडब्ल्यूएस में और एससी और एसटी में। तो यहाँ पे जनरल की कटअप जो मैं बता रहा हूँ ये 46 से 50 के बीच में आपके देखने के चांसेस है। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ 48 के आसपास पंजाब में देखने को मिलेगा। Rajasthan 43 से 40, यहाँ का जो कटअप है ये 43 से 49 के बीच में लाई करेगा। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे आस 47 के आस 46 47 के आसपास देखने को मिलेगी। सिक्किम की बात करूँ तो यहाँ कटअप 36 से 40 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस हैं। तमिलनाडु की बात करूँ तो 43 से 48 के बीच में काफ़ी हाई चांसेस हैं कि यहाँ का कटअप 43 से 48 के बीच में जाए। नेक्स्ट तेलंगाना की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का कटअप 42 से 46 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस हैं। फोर्टी टू के आसपास ही देखने को जनरल की कटअप ज़्यादा हाई चांसेस हैं कि तेलंगाना में आपको मिले। त्रिपुरा की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का कटअप थर्टी नाइन से फोर्टी थ्री के बीच में जाने के काफ़ी हाई चांसेस है। जनरल की कटअप जो है फोर्टी वन के आसपास, फोर्टी वन, फोर्टी टू के आसपास देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ का जो कटअप है इस बार थर्टी नाइन से फोर्टी सिक्स, मेरे अकॉर्डिंग फोर्टी सिक्स के आसपास, फोर्टी, फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर के आसपास आपको देखने को मिलेगी उत्तर प्रदेश में। यहाँ पे vacancy पिछले साल की अपेक्षा काफ़ी बड़ी है और इस बार एग्जाम का लेवल भी काफ़ी अच्छा आया है, चाहे वो जनरल अवेयरनेस हो चाहे वो रीजनिंग हो, काफ़ी ट्रिकी रीजनिंग था। तो मैं बताना चाहूँगा कि या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो या इंग्लिश हो, जो भी हो, कि पेपर का लेवल अच्छा था, मॉडरेट टू डिफिकल्ट कहेंगे। और वैसे भी मेंस का लेवल जो है मॉडरेट टू डिफिकल्ट ही आता है। तो कटअप जो है ये 39 से 46 के बीच में, मेरे अकॉर्डिंग 45 के आसपास काफ़ी हाई चांसेस है कि जनरल की कटअप उत्तर प्रदेश में रहे। नेक्स्ट उत्तराखंड की अगर मैं बात करूँ तो 38 से 49 के बीच में जाने के काफ़ी चांसेस है जनरल की कटअप। west bengal की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे कटअप पिछले कुछ सालों से कम जा रहा है, लेकिन इस बार IBPS CLERK में थोड़ा हाई चला गया प्री प्रीलिम्स केस के जो कटअप है। तो फिर भी west bengal का जो कटअप है इस बार 38 से 47 के बीच में लाई करेगा। मैक्सिमम जो कैटेगरीज हैं इसी बीच में लाई करेंगी। और मैं बताना चाहूँगा जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, मैं काफ़ी एनालाइज करके आप लोग के साथ मैंने ये वीडियो शेयर किया और बिना एनालाइज के मैं आप लोग के लिए कोई वीडियो नहीं लाता। मैं इसमें काफ़ी पैरामीटर होता है, पैरामीटर होता है जैसे कि वैकेंसीज प्रीवियस ईयर में, लेवल ऑफ एग्जाम्स कैसे थे, कितना फिर वैकेंसीज इंक्रीज़ हुआ, काफ़ी कुछ देखने के बाद ही मैं आप लोग के सामने वीडियो लाता हूँ। तो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो आप लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें। और अगर कोई भी डाउट हो आपको तो आप कमेंट बॉक्स में ड्रॉप करें, मैं डेफिनेटली आपके रिप्लाई ज़रूर दूंगा। Thank you for watching, keep watching our videos.